हेलो एवरिवन वेलकम टू यूनिक एडू सेंटर जैसा कि आपको मैंने लास्ट वीडियो में एक मल्टिप्लिकेशन का ट्रिक दिया था जिसमें बहुत सारे लोगों का कॉमेंट आया था कि सर यह मतलब कुछ लोग ऐसे कर रहे थे कि हार ट्रिक है तो कुछ कर रहे थे कि को झिसको छूम你 यह और हमको एंसर मिल जाए तो आज हम आपके लिए वैसा ही मंतर लेके आं कि जिसको आप छूम अंतर पहिए मिल जाएगा और वह तो आप का जापानी रूल लेकिन जापानी रूल का चर्चा करने से पहले हम पहले कल वाले वीडियो पर थोड़ा सा चर्चा करना चाहेंगे, क्योंकि जो आप लोग कह रहे हैं कि यह hard है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, वो एक अच्छा सा ट्रीक है, और देखो दिकत यह है, आते रहो अधिक सधिक 3-4 डिजित का multiply देता है तो वैसा नहीं होता तो एक-2 question देख लेते हैं हो सकता है कि आपको समझने में कुई तकलीफ हुआ उसके बाद हम क्या करेंगे जपानी रूल का चर्चा करेंगे इसी वीडियो में जपानी रूल का चर्चा करेंगे लेकिन बस एक-2 question देख लेते हैं कल वाले trick पर तो देखो जैसे कि हम बोले थे कि करना कै है अगर आपको दे दिया जाए 2-3 का multiply कीज़े 1-2-3 से तो हम क्या करेंगे बोले थे कि पहले वाले को वार्टिकल लिखना है पहले वाले को क्या करना है वार्टिकल लिखना है और हो री जन्टा लिखेंगे तो वान टू और ठीरी कर दी जें अब क्या किये देखो सबका एक membership makes लह क्षिए कर है य्याने दो क एकломद एक से करेंगे दो आएगा दोका 2 से करेंगे तो चारएगा दो का तीन से करेंगे तो छे. फिर तीन का एक से करेंगे तो तीन आएगा तीन का दो से करेंगे तो छे आएगा तीन का तीन से करेंगे तो क्या आएगा अब इसको क्या करना ऐसे डाइगोनली इसको डिवाइड कर देना डिवाइड करने के बाद देखो यह नाइन है इसके साथ और कोई डिजिट नहीं है तो नाइन का नाइन लिख देंगे यहां 6 और 6 है तो 6 और 6 जोरोगे तो 12 आएगा तो 12 का 12 थोरे लिखोगे 12 का यहां 2 लिखोगे carry होगा 1 इसको 1 इसमें add कर देंगे तो 4 और 3 7 और 1 8 और यहां होगे आपका 2 तो बताओ तो इसमें क्या hard है इसमें कोई दिकत नहीं ऐसा ही आपका multiply देगा इसे ही एक को vertical करना चलो second देख लेते हैं second मालो यह है कि 321 इसका multiply करना है 124 से तो हम क्या करेंगे 3 2 और 1 इसको क्या कर दिए vertically लिख दिए और 1 2 4 को क्या किये horizontally लिख दिए अब देखो 3 का 1 से करेंगे तो 3 आएगा 3 का 2 से करेंगे तो 6 आएगा 3 का 4 से करेंगे तो 12 आएगा 2 का 1 से किये तो 2 आया 2 का 2 से किये तो 4 आया 2 का 4 से किये तो 8 आया फिर 1 का 1 से करेंगे तो 1 इसका 2 और इसका 4 अब कुछ नहीं फिर से diagonal लिए ऐसे ऐसे क्या करना हमको divide कर देना है यह हो गया किलियर है अब क्या करना एड करना यह फोर देखो फोर लास्ट में अकेले है तो फोर का फोर लिख देंगे इसके सांथ कोई है नहीं आठ और दो आठ और दो मिलके हुआ दस दस का जिरो लिखेंगे केरी हुआ वन अब देखो 4 एक 4 एक 5 चोटा चोटा ही एक्जाम में आता है और उसके बाद और नहीं तो यह क्या बोलते हैं ऑप्शन भी दिया रहेगा तो यह भी एक अच्छा मेथा ऐसा नहीं है बस इसको समझने का थुरा सा परियास करो अब आते हैं हम अपने जापानी में अब जैसे कि मालो हमको क्या करना ज यहाँ यह हो गया फिद यह हो गया और फिर यहां अब इसका अरकव कहाँ आएगा इसका इंसर आजाएगा आपको का यह आततों इसको में यह हूं कि जितना गाड़ प्सक्रान कर दया गुतें यहां कितना कट किया दी तेन sou 10 9 तो यह नहां और यहां क्या था आपका था UP का दो यह आपका हो गया तू 9 9 यह इसका सबसूं को क्या करना जबद लुब्अ का कर ना धूसरी से क्या बड़क터리 कर जोने कर सकते हो एक अपना चोंच यह नहीं है नहीं में यूज कर सकते हैं यह कुई हाड मेधर नहीं अईसे भी इसे चिरी रहा हैं है लोगो बोरी ऑगे आज मॉल्टिप्लीकेशन के बनाने की और भी जैसे और फिर एड होता है उसका बताइंगे लेकिन बीच-बीचमे मॉल्टिप्लीकेशन का डालते रहेंगे कि जो असान भे हो आप उसका यूज़ कर सकते हैं तो इसमें देखो यह भी 299 यह भी 299 आया तो पहले समझ लो कि मुल्टिप्लिकेशन मेथर में हमको करना क्या है तो देखो मतलब कि जापानी मेथर में यह आपका था 23 था और यह क्या था 13 था तो यहां 23 था तो जितना यह पहले है यह क्या है दो है यह क्या लिखा हुए दो है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे ऐसे 2 लाइन खीचे हमको सबसे पहले दो line एक दूसरा को cut कर रहा है, देखेंगे कि कहां एक दूसरा को क्या कर रहा है, cut कर रहा है, तो देखो, यहां से इस point पर cut कर रहा है, इस point पर cut किया, इस point पर, फिर इस point पर, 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 इधर देखो, यहां cut किया है, यहां cut किया है, तो कितना है यह अगर लाइन को टोटल गिनोगे तो कितना हो जाएगा तो इस अगर टोटल लाइन को गिनोगे तो कितना हो जाएगा आपका आएगा नौ तीन चौव तीन नौ देखो इन दोनों को क्या करोगे यहां पर आपका गिनोगे तो आया तीन और यहां पर गिनोगे और और सिखाना का टाइम है सह लिए फिरभ का घ्रक यह रहें … और रहें तो सब्सक्राइब कर रहें वोल मसने प्रों बश्चेंड में से papra computer कर दोगे लेकिन कि पढ़ने हम आपको आराम से सिखा देते हैं दो डिजित का फिर हम पिर थ्रिट पे चलेंगे कि देखो इसमें अब क्या है कि अगर जैसे क्वेस्चन आपका कि थ्री और टू और इसका multiply करना है किसना से four और one से तो इसको कैसे करेंगे पहले three है तो पहले क्या करेंगे एक दो तीन लाइन हो गया फिर कितना है टू है तो यहां क्या करेंगे दो लाइन हो गया अब देखो चार है तो यहां से देखो, तो हम क्या बोले, सबसे पहले इसको count करना है, तो यह है आपका 2, इसके बाð देखो, इसको count करना है, तो 3 और इसको count करना है, तो यह बहुँंद दो 2, 4, 2, 6, 2, 8, और इन दोनों को जोड़ देना है, तो 8, 3, 11, 8, 3 कितना होता है, 11, तो 11 का यहां लीखेंगे, 1, 5 6 7 8 9 10 11 12 तो यहां आगे आपका 12 और प्लस में यह जो एक था तो 12 और एक मिलके कितना हो गया तेरा यह आपका क्या हो गया एंसर हो गया तो आप क्या कर सकते हैं कि यह आपका है जपानी मेथड इससे भी आप क्या कर सकते हैं कि मल्टिप्लाइ कर सकते हैं कि लिए है थे अब में अधिर्ट का अधिकर टेकर अधिकर एक देखो तो आगे आपका है next question देखे next आपका multiply करना अगर मालो 23 है और यह क्या 32 है इसको हमको क्या करना है multiply करना है तो हम क्या करेंगे देखो पहले क्या है two है तो पहले हम दो line खीचेंगे फिर क्या 3 है तो हम क्या करेंगे अब देखो इन दोनों को कांट कर इसको और इसको दो कितना है दो तीन 4 5 6 सथ आठ नोव तो यहां ऑगे आपका नौ उसके बाद देखो यहां दो तीन 4 और यहां आगे चार तो इन दोनों को टो एड करने ना तो और चर्ट कितना होग्या तरहत दोटो यह 2 हुए थिरी घडब करतें कितना होगया जैब आपको यह समझ में आ काटा-खुटी करना है और पॉइंट गिनना है वो हो गया यह क्या हो गया अब हम आपको बताएंगे थ्री मेधर वाला अब दो मेथर्ट का कम्प्लीट हो आप देखते हैं पीन मेथर्ट वाला यानि थ्री डीजिट वाला कि लिए अब देखो थ्री डीजिट में क्या है कि अगर जैसे आपको दे दिया जाए कि वन टू अब आभी अराम से चलते चोटा से वन टू वन और इसका वन थ्री वन इसको अगर क्या करना वन थ्री टू ही कर देते हैं इसका हमको क्या करना कैसे होता है तब बाद में डीजिट बर जागा तो कोई दिकत नहीं है और देखो अलग अलग फॉर्मुला जानना चाहिए और हो छो को कि जो तुमको मेठें व्हाtv याद व्याद में अपना दो जराओ यहां जैसे वन है तो हम क्या करेंगे एक लाइन खी gegenüber फिर हमको कया इसको फुरा और यह कषिन दिए और यह लाइन खीचेंगे अब क्या है तो हम क्या करेंगे दो लाइन खीच दिए इसमें हमको बस लाइन ही खीचना और कोई काम नहीं है अब क्या करना है देखो अब पॉइंट गिनना है यह क्या है वान और टू यहां कितना है यहां लिख देंगे अब देखो यह काम हो गया अब क्यों काम करना है इन दोनों को एक साथ वला काम करना है इन दोनों को एड करेंगे इसको मिटा देते हैं मतलब समझाने के लिए बता दिये इसको क्या करना है इन दोनों को एड करना है देखो, पॉइंट गेनते हैं, तो यहां कितना है, एक, दो, तीन, चार, यहां पर आगया आपका चार, यहां कितना है, एक, दो, तीन, यहां पर कितना हो गया, तीन, तो यह चार और तीन, कितना हो गया, यहां आगया आगया आपका साथ, अब देखो, इन तीनों को एक साथ करना इन तीनों को ये एक लाइन से है यानि यह हो गया है तो यह लिखेंगे एक तो यह आपका क्या हो गया एंसर हो आपका जपानि रूल है जितना है बस उतना क्या करनाओ को लाइन किसना सबसे पहले बर कैसी ली लाइन किसना फिर उसके बाद उसको ऐसे ऊपोर से उसको क्या करना है किसना हमेशा यह variance का सब्काइब 와 सबस्क्राइब तो आप जब सीख लोगे तो यह काम जल्दी-जल्दी कर सकतोः थोए जरूरी है कि ये हुआ एक लाइन य वह दो लाइन ये हुआ तीन लाइन ऐसे ठोरे करना जब आप सिख कर शक कि यह जल्दी-जल्द Då 3 multiply में है और यहां है आपका 4,1,2,1 के लिए आपका क्या है multiply में है तो हम क्या करेंगे पहले 1 है तो हम क्या किये एक line खीचेंगे फिर 2 है तो हम क्या करेंगे दो लाइन खीचेंगे, फिर तीन है तो हम क्या करेंगे, तीन लाइन खीचेंगे, अब देखो पहले है चार, तो एक, दो, तीन, चार, चार लाइन हो गया, उसके बाद है आपका दो, तो एक और दो लाइन हो गया, फिर आपका है एक, तो एक लाइन कर दिया, अब हमारा काम क्या है तो हमारा काम क्या है कि सबसे पहले इसको काउंट करेंगे तो एक दो तीन तो यहां कितना आया तीन आया उसके बाद देखो इसको काउंट करेंगे और इसको यह आया दो और इसको काउंट करेंगे एक दो तीन चार पांच छे यह आया च्छे इन दोनों को काउंट कि यहां आपका आगया 12, इन तीनों को जोड़ो, 12, 4, 16, 17, 17 का यहां लिखेंगे 7, carry हुआ 1, अब देखो इसको लिखेंगे तो यह हो गया आपका 2, और इसको करेंगे तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, यहां आपका यह 8, तो 8 और 2, 10, 8 और 2 कितना, 10 और 1 carry हुआ थो, 10 और 1 कितना हो गया 11, फिर से हाथ में carry हुआ, और यहां करेंगे 1, 2, 3, 4, 4 और 1, 5, तो यह आपका क्या हो गया, answer हो गया, तो आप कितना भी बड़ा हो, आप बड़ा से भी बड़ा multiplication को क्या कर सकते हैं, आप इस जपानी method से इसको solve कर सकते हैं, और करना है क्या, बस ऐसे ही line खीचना है, cut करना है, और कितने point पर एक दूसरा को cut कर रहा है, भस यह count करके लिख देना, याद रहे, बस सबसे पहले इसका count करना है, फिर उसके बाद अगर three digit है, तो इसको करना है, फिर यह diagonally 3 नुक करने है, फिर इन दोनों का लग करना है, और इसका क्या करना है, अलग करना है, तो बस य यह method याद रखिए आपका भारी से भारी अगर multiplication होगा तो वो क्या हो जाएगा आसानी से solve हो जाएगा फिर भी अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप हमको कमेंट कीजेगा एक और तरीका लाएंगे अभी मल्टिप्लिकेशन का चारूल होता अभी तो बैदिक मैठेक होता है वो हम आभी आपको बताए ही नहीं हो तो हर में थर्ड बताएंगे बस इंतजार कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा कि अगर हम कोई भी सौट्रिक या कोई भी वीडियो बनाए तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे और यह निश्ची था है कि हम आपको छे महिना ने मुस्किल से तीन महिना के अंदर आपको कल्कुलेशन में मास्टर बना देंगी यह मेरा गैरेंटी है तो चलिए आज के लिए बस इतना ही र